ग्रहमंत्री नरोत्ता मिश्रा ने कृषी सुधार कानून को लेकर कहा कि MP का किसान समझदार है किसान जानते हैं कि यह कानून के हित में है नोहोंने कॉंग्रेस नेता दिखविजे सी और कमलनाज के उपवास को लेकर तंज कसा और कहा कि जब इनको उपवास करना था तब नहीं किया कमलनाज सिखों के बीच जाएंगे तब उन्हें उनकी एहमियत पता चलेगी ग्रहमंत्री नरोत्ता मिश्रा ने कहा MP का किसान जानता है कि कृषी सुधार कानून उनके हित में बनाए गए है सभी मंत्री किसान समेरन में जाएंगे और कृषी सुधार बिल के बारे में किसानों को बताया जाएगा उन्होंने कमलनाज पर निशाना साथ से हुए कहा कि कमलनाज जब सिखों के बीच जाएंगे तब उनको उनकी एहमियत समझ में आ जाएगी कॉंग्रेस के कॉंटेक्ट फार्मिंग के विरोध पर उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस कभी एकमत नहीं रहती नौजवानों को भत्ता नहीं दिया ना कर्दमाफी की कॉंग्रेस जो कहती है वो नहीं करती है प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही मिलावत पर कसावत अभियान पर उन्होंने कहा मिलावत खोरों के खिलाफ कड़ा कानून आएगा तीन साल तक की सजा का प्राबधान होगा युवा कॉंग्रेस अंगठन चुनाव ने उठे विवाज पर उन्होंने संज कते हुए कहा यूज कॉंग्रेस चुनाव में सिर्फ परिवारवाद है किसी नेता के बेटे को लाभ देने के लिए यह पूरी कवायत की गई है वैसे मद्यपरदेस का किसान समयदार है हमारी समझाइस की उसे आवश्यक्ता नहीं है वो खुदी इस ब्रह्म और जूट से दूर है वो जानता है कि भारती अंता पार्टी सदेब किसान के हित में ही निर्णे करती है और मद्यपरदेस में तो किसान का बेटा मुख्यमंत्री है जितनी योजना है मद्यपरदेस में किसान हितेसी हमारी सरकार ने लागू की है हिंदुस्तान में कहीं नहीं हो पाई जहां तक सवाल सम्मिलन का है तो कल आपने देखा होगा लाखों किसान आए मुक्ष मंत्री जी ने इसको इस्टाहत उठा के पूछा सभी ने सहमत ही दी इस मिलके लिए मैं भी आज जा रहा हूँ इन दोर में कारिकरम है हमारी कोसिस है अपनी बात पहुचाने की जब करना था तब किया नहीं अब वास की याद आ रही है जाए न कमलना जी सिक्खों के बीस में उनको ग्यान आ जाएगा उसके बाद में के कांग्रेस के बारे में और इनके बारे में क्या सोचती है किसान अब ज्यादा दिन तक मामला चलने वाला नहीं है आराम का वक्त है आराम करें कांग्रेस हमेशा दो मही राजनीती करती है और इसलिए कमलनाज जी ने जिस सोजना है उसका विरूद कैसे करेंगे लेकिन वो जो कहते हैं वो करते हैं जो करते हैं वो कहते नहीं अभी जो कह रहे हैं वो किया नहीं और जो कहा था करजा माफी वो किया नहीं जो कहा था नौजवान को बेरोजगारी भत्ता वो दिया ने तो ये सुभाविक रूप से दो मुहें राजनीती कहलाती है हमने अभ्यान पारम किया था अब हम इसे संगे अपराद बनाने पर विचार कर रहे है एक संसोधन करके लाने के बारे में विचार चल ला है जिसमें तीन वर्स से अधिकी सजा का परावधान इसके अंदर किया जाएगा अभी हमने मिलावटी 26 हज़ार से अधिक दूद पकड़ चुके है सो किलो से अधिक पाउडर पकड़ चुके हैं हज़ार किलो से ज्यादा मावा मिलावटी पकड़ में आया है और पूरी तरह से मिलावट पर कसावट में मद्य प्रदेश के अंदर ऐसे लोगों को नहीं रहने देंगे जो ड्रग माफिया है उसके खिलाब भी लगातार हमारी कारवाई चल रही है और लगातार उन पर करके हमने 48 आप राधिक प्रक्रम अभी तक इस तरह के दर्जी किये 48 के लोग गांजा, इसमैक्स, कॉरेक्स की 26 सो से अधिकी बोतलें गांजा, भांग, यह सब जो इस नसे के पदार्थ का काम करते हैं इन सब के खिलाब लगातार कारवाई कर रहे हैं और 48 के सभी तरह पजी बोतलें संगीत की स्वद लहरियों से, सांस्कृत एक ताने बाने तक, चंबल के पीड़ों से, नकसलवादियों के गड़ तक, जोपड़ी से महलों तक, थेलों से मेलों तक, पकदंडियों से सड़कों तक, गांव से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्धीती से कूट मेती था दखन न्यूज आप क्या था आप देख रहे हैं दखन न्यूज